जो कोई स्टूडेंट ने औरो उनिवर्सिटी मा अभ्यास करवो छे तो खास करी ने इमना माटी ना माहीती बनी रहा है शे औरो उनिवर्सिटी ना असुसियेट प्रोफिसर और एक कोई एक स्पैसिफिक डिपार्टमेट ना हेड आपनी साथे छे तेमने साथ आपने वादचित करी शूँ मेडम साउथी पहला तो आजे एकस्पो नो बीजो दीवस शे स्टूडेंट नो क्यों रिस्पोंस मड़ी रहो छे अमें लोको खुश है, we are happy कि अमने सारा स्टूडेंस नो फुटफॉल सारो मड़ी रहो छे आने स्टूडेंस आर वेरी अमें लोको बहुँ एंथुजियाजम थी एमना पैरेंस नी साथे आवी रहा छे आने बदी डिटेल्स मांगी रहा छे तो we are happy वेडम, तमारी जे उनुवर्सिटी छे और स्पेशालीटी शूंचे? सुसाइटी ने यूसफुल थाई सके ये अमारू मेन विजिन अने मिश्चन चे और उनिवर्सिटी नूँ सर जेपन स्टुडेंट अहीं आवी रहा छे ए लोको अत्वा तो जे अमने हजू सुदियां या विजिक नती करी ए स्टुडेंटने तमेशु कहावा मागो जो जो स्टुडेंट सभी यहां पे नहीं आ पा रहे हैं उनके लिए हम लोगों का ये संदेश है that we are inviting all the students and the parents and the teachers as well so that they come over to our campus seeing is believing I think in the entire region of South Gujarat हमारा campus ही एक मातरहसा campus है जहां हमारे campus के अंदर एक five star hotel है courtyard Marriott यहां पे हमारे students जो B.Sc. Hospitality Management के students है उनके लिए training hotel का भी काम करता है apart from that हमारे साथ schools हैं जिने हम schools कहते हैं आम जुबान में लोग departments या divisions कहते हैं वहां पे अलग-अलग programs है all the students go for one year to six months internship किसी-किसी school में किसी-किसी program में दो महीने की internship है all these internships are paid internships यह internship करने के बाद जो बच्चे वापस अपने program को समाप्त करते हैं उससे पहले-पहले उनके हाथों में एक या दो job offers आ जाते हैं सर इतनी सारी universities है तो कोई भी student Auro University क्यों select करें? that's a good question Auro University जैसे मैम ने हमारी कलीग ने बताया we are actually having an umbilical cord with the Shri Aurobindo Ashram in Pondicherry तो Shri Aurobindo are the mother की जो teachings रही है education and we are the firm believers that nothing can be taught और education को कैसे अपने आप में बच्चे आत्मसाथ करके उसको अपने करियर में अपने जीवन में कैसे एक सोचारू रूप से वो उसका उप्योग कर सकते हैं एक तो USP हमारा वो है दूसरा USP यान यूनीक सेलिंग प्रपोजिशन जो हमारी philosophy है the philosophy of education, the philosophy of life पर से जो हमारी Shri Aurobindo और the mother के philosophy से आत्मसाथ करके बनाई गई है उसका कहीं न कहीं बच्चों की जीवन शैली पे, उनकी सोचने की शैली पे, उनके काम करने की शैली पे काफी महत्तों डालती है सर आज दूसरा दिन है EXPO का, कैसा लगा आपको और स्टूडेंट का response कैसा आ रहा है आज सुबे से ही काफी students और parents हमारे हैं पदा रहे हैं और कुछ तो जादा तर तो सूरत से हैं एक दो parents मुझे सूरत से जो आसपास के कस्बे हैं वहां से भी आने वाले हमें मिले हैं भी और काफी अच्छा response हमें यहां देखने को मिल रहा है सबसे अच्छी बात जो मुझे अभी unique दिख रही है कि पहले जो हम लोग देखा करते थे कि students आते थे and the students would ask us questions आज जो मैं देख रहा हूँ खास करके कि शायद रविवार का दिन है छोटी का दिन है तो mother और father दोनों आये हैं और parents में जो जाग रुकता है और जो साह मुझे देखने को मिला है वो अपने आप में मुझे लगता है साइद ये सुरत में पहली बार मुझे देखने को मिल रहा है पिछले 6 साल में So this is one thing unique and that is the level and the degree of awareness which I am able to and happy to witness in all the parents अब भले वो IT हो, भले वो law हो, business management हो, hospitality हो, कई विधाओं में parents के पास आज की डेट में information है और वो हमसे बड़े pointed और बड़े focused questions पूछ रहे है and that is making us very very happy to be here today तो सूरत थी तो student बहुली संख्यावा आवीज रहा छे परन्तो आजु बाजुना जे गामड़ा हो छे त्याँ थी पन एक्सपो नी विजिट माटे खुब बधा student आवी रहा छे एकले हजु पन समय छे तबे सूरत माज रहता हो तो तो तमारे आज चांस शे मिस ना करवो जुई हजु पन आठवा गया सुधी नो समय आपड़ी पासे चे तमें एक वारा एक्सपो नी जो मुलाकात लेशो खास करें तमने जे पन युनिवर्सिटी नी मार्गरदर्शन जो ये तमाम युनिवर्सिटी नू मार्गरदर्शन तमने अहीं थी मली राशे कैमरा में मनिश ठाकर साथे होज इगनाशा टीवी नाइन सूरत